तुलसी विवाह की आसान विधि। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं योगिता आपका क्रिएटिव bhagwan में स्वागत करती हूँ। तुलसी विवाह देव उठनी एकादशी के दिन किया जाता है। साथ ही पूर्णिमा तक मतलब पांच दिनों तक तुलसी विवाह कर सकते हैं। तुलसी विवाह कैसी करना चाहिए इसके बारे में आज हम जानकारी लेने वाले हैं। तुलसी विवाह शाम को कराया जाता है। तुलसी के गमले को अच्छे से गेरू लगाकर उसको सजाए, साथ ही घी का दीपक जलाए। तुलसी के गमले पर गन्ने का मंडप बनाकर तुलसी पर लाल चुनरी, सुहाग की सामग्री चढ़ानी चाहिए। इसके बाद गमले में शालिग्राम जी को रखकर तुलसी विवाह की रस्में शुरू की जाती है। जिनको तुलसी विवाह करना है वह स्नान कर कर साफ कपड़े पहन ले। जैसे हम शादी के समय नए कपड़े परिधान करते हैं वैसे ही तुलसी विवाह में नए कपड़े, जैसे हम किसी रिश्तेदार या अपने घर शादी है वैसे नए कपड़े सज धज कर तैयार हो जाए। जिन लोगों को तुलसी कन्यादान करना है उन्हें आज व्रत रखना चाहिए। शुभ मुहूर्त में तुलसी के पौधे को चौकी पर स्थापित करें और दूसरी चौकी पर शालिग्राम जी को स्थापित करें। चौकी पर अष्टदल कमल निकालकर कलश स्थापना जरूर करें। तुलसी के गमले के पास रंगोली भी निकाले। शालिग्राम और तुलसी जी पर गंगा जल से छिड़काव करें। ध्यान रखें कि शालिग्राम की चौकी की दाईं तरफ तुलसी का गमला रखें। तुलसी को रोली और शालिग्राम जी को चंदन का टीका लगाए। तुलसी के गमले में मिट्टी पर गन्ने का मंडप बनाए और उस पर सुहाग का प्रतीक लाल चुनरी चढ़ाए। फिर तुलसी के गमले को साड़ी लपेटकर चूड़ी पहनाए, दुल्हन की तरह श्रृंगार करे और तुलसी को सजाए। शालिग्राम जी को पीले वस्त्र पहनाए। तुलसी और शालिग्राम जी को हल्दी लगाए। पहले कलश गणेश जी की पूजा कर कर तुलसी शालिग्राम जी को धूप दीप फूल वस्त्र माला अर्पित करे। तुलसी मंगलाष्टक का पाठ करे और हाथ में आसन समेत शालिग्राम जी को लेकर तुलसी जी की सात बार परिक्रमा करे। भगवान विष्णु और तुलसी जी की आरती उतारकर भोग लगाए। दीपावली के समय हमने जो मिठाइयाँ बनाई है उसका भोग दिखाए। मीठे पकवान बनाकर भी भोग दिखाए। एक बर्तन और उसके ऊपर चम्मच की सहायता से ढोल बजाए। घर के बच्चे, बड़े, बूढ़े सदस्य सब मिलकर यह तुलसी विवाह में जरूर शामिल हो। इस तरह से तुलसी विवाह करने से हमारे घर में सुख, शांति और समृद्धि और लक्ष्मी माता की कृपा बनी रहती है। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो आपको कैसे लगा यह कमेंट्स करके जरूर बताइए। धन्यवाद।